हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम शीशे के सेल्फ की फिटिंग करने जा रहे हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और जानेंगे शीशे के सेल्फ की फिटिंग कैसे की जाती है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं, ये हमने प्लाई के कुछ पार्टीशन को बनाया हुआ है। इसके अंदर हम शीशे के सेल्फ की फिटिंग करेंगे तो इसकी हमें डेप्थ को नाप लेना है और फ्रंट की इसकी चौड़ाई को भी नाप लेना है। उससे एक सूत कम करके हमें शीशे की कटिंग करवा लेनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं, तो शीशे के साइज़ को हमने एक पेपर में लिख लिया है और अब हम सीधा शीशे की कटिंग को करा लेते हैं। जो भी हमारा साइज होता है कैबिनेट के, उसके अकॉर्डिंग हम इस शीशे की सेल्फ की कटिंग करा लेते हैं। और ये जो हमारा शीशे का थिकनेस होने वाला है सिक्स एम एम का होने वाला है, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। तो शीशे की कटिंग काफ़ी आसान तरीके से हो जाती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। एक इसमें हमारा ये डायमंड वाला कटर होता है जो कि हमारी शीशे की कटिंग को काफ़ी ईजिली कर पाता है और काफ़ी स्मूथ तरीके से शीशे की कटिंग हो जाती है। तो दोस्तों, हमारी चारों सेल्फ की शीशे की कटिंग हो चुकी है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो इसी तरह से दोस्तों शीशे की जो कटिंग होती है वो कुछ इस तरह से होती है। उसके बाद जब हमारी कटिंग फाइनल हो जाती है, उसके बाद हम जो शीशे की टक्कर होती है उसकी धार काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, तो उसकी धार को हम घिस लेते हैं रेक माल की मदद से, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। अगर इस तरह से हम शीशे की घिसाई करा लेते हैं तो हमारी जब फिंगर वगैरह कटने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, यानी हमारी फिंगर वगैरह नहीं कट पाती है। उसके बाद हमारे चारों शीशे रेडी हो चुके हैं और शीशे की फिटिंग करने के लिए हमारे क्लिप भी रेडी हो चुके हैं। इन क्लिप को एल बटन कहते हैं। जिस पार्टीशन में हम शीशे के सेल्फ को लगाने वाले हैं उसका हमें मेजरमेंट कर लेना है, कितने सेल्फ हमें इसमें देना है, बीच में सेंटर में एक सेल्फ को देना है या फिर इसमें हमें डबल सेल्फ को देना है। और मैं जो इसमें लगाने वाला हूँ ये डबल सेल्फ को लगाने वाला हूँ, तो राइट एंगल से हमें इसकी सीधी मार्किंग कर लेनी है। दोनों साइड की हमें इस, कुछ इस तरह से मार्किंग कर लेनी है और मेजरमेंट को अच्छे से कर लेना है और राइट एंगल से मार्किंग करके ये जो हमारे एल बटन होते हैं पौन इंची के स्क्रू से ड्रिल मशीन की मदद से इसको टाइट कर लेना है अपनी मार्किंग पर रखकर। तो मार्किंग पर एक्यूरेट रखना है ताकि जब हम इसके ऊपर शीशे के सेल्फ रखें तो काफ़ी आसान तरीके से फिट हो जाएं और बिल्कुल सीधी धार में यानी राइट एंगल में हमारी शीशे की फिटिंग होनी चाहिए। तो मेरे चारों क्लिप लग चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो हमने ऊपर की साइड भी क्लिप को लगा दिया है और नीचे की साइड भी क्लिप को लगा दिया है। उसके बाद हम शीशे रख के चेक कर लेते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो काफ़ी यूनिक हमारा लुक आ जाता है शीशे के सेल्फ रख के, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस तरह के वीडियोस आपको जब भी मैं अपलोड करूँ मिलती रहें।